दोस्तों, अगर Civil Engineer हो और चाहते हो कि एक ऐसी फील्ड हमें मिले जहां कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा कम हो, salary भी अच्छी मिले और जिसमें आप टेक्निकल जॉब करो, तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन है। site engineer नहीं है, वो है valuation engineer. तो आज की वीडियो आप देख लो, आपको पता चल जाएगा कि valuation engineer कैसे बनना है। तो सबसे पहले समझ लो valuation engineer है क्या। Valuation engineer वर्ड से ही पता चल रहा है, जो किसी चीज़ की वैल्यू निकालता है उसको valuation engineer बोलते हैं। और valuation engineer किसी भी चीज़ की वैल्यू निकाल सकता है, कोई बिल्डिंग है, कोई रोड है, घर है। तो as a civil engineer mostly हमें किस चीज़ की valuation निकालनी है, किसी घर की या किसी प्रॉपर्टी की या किसी बिल्डिंग की। तो वो valuation engineer की ज़रूरत पड़ती है किसी बैंक में भी, प्राइवेट बैंक में भी, गवर्नमेंट बैंक में भी। आप खुद से एक फर्म खोल सकते हो valuation engineer की। साथ ही साथ आप एक रजिस्टर्ड valuation engineer अगर बन गए आप, तो लाखों रुपए कमाने वाले हो। तो मैं आपको कंप्लीट बता दूं, अगर अभी फ्रेशर हो, स्टूडेंट हो, क्योंकि इसके लिए बेसिक रिक्वायरमेंट क्या चाहिए होती है, बीटेक और डिप्लोमा अगर आपने कर लिया है तो इसके बाद अपनी जर्नी शुरू कर लो। और valuation engineer बनना कैसे है, क्या-क्या आपको आना चाहिए और कंप्लीट valuation engineer के बारे में अगर आपको जानना है तो ये कोर्स आपको उसमें हेल्प करेगा। ये सामने जो कोर्स आप देख रहे हो, सॉलिट्यूड एजुकेशन, ये आपके लिए कोर्स लेके आया है valuation engineer पे, जिसमें हर एक चीज़ वो बताएगा। मैं बताता हूँ आपको क्या-क्या इस कोर्स में पता चलने वाला है, इसका प्राइस क्या रहेगा, और साथ ही साथ ये वीडियो कंप्लीट देख लोगे आपको आइडिया लग ही जाएगा कि आपको valuation engineer बनना कैसे है। बेनिफिशियल सबके लिए है, कोई वर्किंग इंजीनियर है वो भी स्विच कर सकता है valuation engineer में, क्योंकि एक्सपीरियंस होगा तो एस्टिमेशन में इसमें थोड़ी बेसिक आपको एस्टिमेशन चाहिए और भी काफ़ी चीज़ें चाहिए होती हैं। कोई फ्रीलांसिंग करना चाहता है जॉब के साथ, वो भी फ्रेशर भी और कॉन्ट्रैक्टर ओनर भी कर सकते हैं। देखो इसमें सिलेबस क्या रहेगा, यहीं से आपको पता चल जाएगा कि बनते कैसे हैं valuation engineer. पहले तो आपको बेसिक पता होना चाहिए valuation engineer का, वो बताया जाएगा पार्ट वन टू उसमें बताया जाएगा। फिर आपको डिफरेंशिएट बताया जाएगा कि एस्टिमेशन और valuation में क्या फ़र्क है, एस्टिमेट क्या हो गया, valuation क्या हो गया, वो बताया गया। फिर पर्पस क्या है, रोल क्या होता है किसी Civil Engineer या आर्किटेक्ट एज ए वैल्यूअर। फिर जॉब के चांसेस कैसे हैं valuation सेक्टर में, अगर आप ये valuation कर लेते हो कैसे आप जॉब पाओगे वो आपको बताएगा, कौन कौन सी जॉब है इसमें कोर्स में वो पता चलेगा। रजिस्टर्ड वैल्यूअर कौन होता है, आपके एरिया में पक्का कोई होगा और आपको पता नहीं होगा। कैसे आप खुद की एक फर्म खोल सकते हो valuation फर्म। फिर thirty four A B registered valuer क्या होता है और I B B I registered valuer, ये दो किस्म के वैल्यूअर होते हैं, तो इनके बारे में आपको पता चलेगा। यहीं से पता चलेगा कि गवर्नमेंट, क्योंकि I B I B I exam होता है उसका सिलेबस क्या रहेगा, सब चीज़ें पता चलने वाली है। प्रिपरेशन कैसे करनी है I B I B exam की, और फ्यूचर क्या है अगर आप I B I registered valuer बनते हो।
रियल स्टेट मार्केट के बारे में पता चलेगा आपको, और फिर जो भी डिफरेंट सेक्टर हैं valuation सेक्टर के, वो आपको पता चलने वाले हैं। क्या फैक्टर इफेक्ट करता है valuation को, ये थोड़ी टर्म्स इस तरीके से लिखी गई हैं, कोई आपको थ्योरेटिकल नहीं, पूरा बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया जाने वाला है। फिर आपको जो भी डॉक्यूमेंट एनालाइज करने होते हैं, site visit करना होता है, भले वो ओपन प्लॉट है, भले वो बना हुआ घर है, जहाँ आपको रिपोर्ट बनानी है, वो आपको बताया जाएगा। कैसे आप डिटरमाइन करोगे रेट की ज़मीन का इस समय रेट क्या होना चाहिए, क्या अप्रोच रहते हैं valuation के। फिर साथ ही साथ जो कोलेटरल मोर्टेज रहता है बैंक के लिए, कोई बैंक लोन तभी देता है जब किसी की प्रॉपर्टी देखी जाती है तो उसकी valuation आपको निकालनी होती है, तभी बैंक लोन देगा, तो वो कैसे निकालना है। इंश्योरेंस के लिए valuation निकालनी होती है, वो कैसे निकालनी है। शॉप के लिए फ्लैट की valuation, industrial premises, part property और लेबर सेस कैसे निकाला जाता है। फिर जो फिक्सिंग रेंट ऑफ प्रॉपर्टी, वो कैसे फिक्स करना होता है कि रेंट कितना होना चाहिए, ये सब चीज़ें इस कोर्स में आपको पता चल जाएंगी। इसके बाद आप अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हो एज ए valuation engineer. इसमें आपको बेसिक मिल जाएगा। क्यों सॉलिट्यूड से ये कोर्स आपको लेना है? क्योंकि ये लाइफ टाइम वैलिडिटी देते हैं। आपने एक बार इनका कोर्स ले लोगे ना, ये आपके पास पड़ा रहेगा, आप कभी भी रिवीजन कर सकते हो। एक वैलिड आईएसओ सर्टिफिकेट आपको देंगे। ये सर्टिफिकेट आपको क्या काम करेगा, आपका खुद का काम खोलने में, फ्रीलांसिंग करने में ये आपको हेल्प करेगा। वेब में एक्सेस मिलेगा, क्वालिटी का कंटेंट रहता है, वीडियो एक्सेस मिलता है ऑफलाइन मोड में भी, आप ऑफलाइन बैठ के भी वीडियो देख सकते हो अगर इंटरनेट नहीं है। एक अच्छे प्राइस में मिलेगा, लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन रहेंगे, कलरफुल नोट्स रहते हैं और डायरेक्ट फैकल्टी से बात कर सकते हो आप। और इसके में आपको प्रैक्टिस के लिए मटेरियल, डेटा, पीडीएफ हर चीज़ दी जाएगी। कुछ ऐसा सर्टिफिकेट आपका रहेगा, देखो ये सर्टिफिकेट है सुदीप्ता रॉय का, ठीक है। तो इस पे पूरा मेंशन लिखा हुआ है कि आपने प्रॉपर्टी valuation कोर्स किया है, कितने से कितने टाइम तक, और आपके टॉपिक क्या कवर हुए थे, ये सामने उस पर लिखे होंगे। फिर यहाँ डायरेक्टर के साइन होंगे और registration नंबर मिलेगा। तो ये आपको काफ़ी काम आएगा खुद का काम खोलने में। तो ये जो प्रॉपर्टी valuation का कोर्स है, तीन दिन का ऑफर रखा जा रहा है, दस हज़ार रुपये एक्चुअल प्राइस है। आप कूपन कोड अप्लाई करना वैल्यू फाइव हंड्रेड। क्या करना है कूपन कोड? वैल्यू फाइव हंड्रेड। तो आपको ये कोर्स वन फोर नाइन नाइन में मिल जाएगा, एट्टी फाइव परसेंट ऑफ इस पर मिल जाएगा। और ये सब चीज़ें आप इजीली सीख सकते हो और लाइफ टाइम के पास आपके लिए कोर्स पड़ा रहेगा। तो इसको पाने के लिए आपको क्या करना है, सॉलिट्यूड एजुकेशन की ऐप को डाउनलोड करना है। वो गूगल प्ले स्टोर में रहेगी, iOS में रहेगी, आप दोनों से डाउनलोड कर सकते हो। फिर भी कोई दिक्कत आती है, ये सामने मेल है, फ़ोन नंबर है, आप इनको कॉल कर सकते हो। और एक अच्छा कोर्स है, अगर valuation की फील्ड में जाना चाहते हो, बेसिक जानना चाहते हो कि क्या है valuation प्रॉपर्टी, मतलब कैसे आप एक valuation engineer बन सकते हो, तो ये कोर्स आपको सब बता देगा। तो मेरे ख्याल में एक अच्छा करियर ऑप्शन है, आप ज्वाइन करिए। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ और जल्दी जाके अप्लाई कर देना। तीन दिन का ऑफर है, फिर ये अपने एक्चुअल प्राइस में चला जाएगा।